तो नमस्कार दोस्तों आप सभी कबुदबुद स्वागत है आपके पने यूट्यूब चैनल एके ओलाइन पॉइंट पे फ्रेंट्स एक बार फिर से आपके बिहार में नई भरती की जानकारी लेकर आचुका हूँ जहां फ्रेंट्स जो कि आपके बिहार के फिलिस बिभाग के आ रही है और वैरियस पोस्ट हैं जैसे की डाटर सहयक हुआ प्रोग्रामर हुआ सिपाही हुआ और साथ में इंस्पेक्टर के भी यहां पर पहालियां की जा रही है तो मैंने आपको बता दिया कि बिभिन प्रकार के यहां पर निकाले जा रहे हैं और सभी की अलग तो इसके जरी यह सारी जानकरी आपको बताएंगे तो आप वीडियो के नहीं तक बने रहेगा चलिए फ्रेंट्स वीडियो को सुरू करते हैं तो जैसे फ्रेंट्स आप लो देख पा रहे हो आज के डेट के न्यूज पर मैं आ चुका हूँ जो कि आज के डेट में जारी की गई है यह सास्तो चालिस पदों पर होगी अस्थाई बहाली है यहां फ्रेंट्स पर्मानेंट जॉप है और आप देख पा रहे हो कि अंतिम चरण में बहाली की तैयारी है और कौन-कौन से पदों पर बहाली निकल के आ रहे हैं सबसे पहले मैं आपको यह जानकरी देना चाहता आप देख पा रहे हो कि जिलों में तीन यूनिट अस्थाफित करने का लच्छ प्रतेग यूनिट में एक इंस्पेक्टर ठीक है यह एक जिले की बात कही जारी है एक जिले में तीन यूनिट अस्थाफित किया जाएंगे और प्रतेग यूनिट में ठीक है एक इंस्पेक् और 74 प्रग्रामर 222 SI 222 सिपाही यानि की डाटा सहायक सिपाही कौन से सिपाही होंगे यहाँ पर डाटा सहायक एवं 148 सिपाही समेथ कुल 740 पतों की स्रिजन की मन्जूरी दी थी ठीक है यहाँ पर आप देख पारे हो कि जो साइबर क्राइम एंड सोसल मीडिया यूनिट की अस्थापना से लेकर निगरानी नियंतरन का पूरा जिम्मा आर्थिक अपरात इकाई पर है और पहली बार इन पनों पर सीधी भाली होने जा रही है ठीक है और सुत्रों से मिली जानकारी के अनुसार CC SMU में होने वाली नियुक्ति केंडर पोस्ट होगी और इस्पेक्टर से लेकर सिपाही तक IT के इस्पेक्टर होंगे और योगता का निधारन इसी जरूरत को ध्यान में रख कर किया जा रहा है ADGP और EU जितिंदर सिंग ने यहां पर गंगवार का कहना है कि 74 यूनिटों में भाली की पक्रिया परतेजी से काम कर रहे हैं और सभी चीजें लास्ट स्टेज पर हैं तो यहां पर जो भी पक्रिया हैं सभी पक्रिया लास्ट स्टेज पर हैं और आपके भिहार में नगर रखते हुए चुनाव में चुनाव पहुंचते हुए इसकी जो अफिशिल नोटिफिकेशन है विग्यापन जारी कर दिये जाएगा और क्या वाते बताई गई है कि यहाँ पर क्राइम को रोकने और सोसल मीडिया पर निग्रानी रखने के लिए राज के सभी जिलों मे गठिट साइबर क्राइम एंड सोसल मीडिया यूनिट के लिए अस्थाई भाली होने जा रही है आर्थिक अपरात इकाई ने 749 पतों के लिए प्रस्ताव तयार कर लिया है जल्द ही विग्यापन जारी होगा वर्तवान में काम कर रही CCSMU में सम्मिदा अथवा पुलिस क कि विविन इकाईयों और जिला बल से यहां पर प्रत्निक्त किये गए साइबर एंड सोसल मीडिया से जुड़े अपरात को कंट्रोल करने और मामलों की जाच के लिए राजभर में 74 की अस्थापना की जारी है CCSMU की और सरकार ने निड़े अनुसार 20 थानों और वालों ज प्रस्ताव इसका तयार है और बिग्यापन चुनाओं तक इसका निकाल दिया जाएगा आप लोग इसके लिए ऑनलाइन आविधन कर सकोगे सिपाही उगेरा के लिए आपको पता है इस्पेक्टर की क्या क्वालिफिकेशन होती है बात आती है आपर डाटर साह की तो वहां करें कैसे लिए फ्रेंट्स वीडियो को लाइक करके बताए आप प्रोग्रमर की कॉलिफिकेशन आपको पता है क्या होनी चाहिए तो आप अपनी स्रेटिफिकेट तयार रखें ठीक है बहुत जल्द बहाली इसकी निकल के आ जाएगी जानकरे कैसे लिए वीडियो को लाइ इस वीडियो में तो लिए बाई टेक केर